आप देख रहे हैं इंडिया टीवी, नमस्कार, आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी।
और मैं हूं वैभव भोला। तो मीनाक्षी, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि अब जो एक्साइटमेंट है हमें थोड़ी और बढ़ गई है, क्योंकि अब 24 घंटे से भी कम वक्त है कि बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी शुरू होने वाली है।
हम इन
पहला एडिलेड टेस्ट शुरू होने वाला है कल सुबह साढ़े नौ बजे से, गुलाबी गेंद से टेस्ट शुरू होने वाला है।
गुलाबी गेंद से टेस्ट खेला जाने वाला है।
और उससे पहले आज Virat Kohli आए प्रेस कॉन्फ्रेंस में और एक बहुत बड़ी बात आज वो बोल के गए हैं, आप शायद थोड़ा सा बता दीजिए क्या बोल के गए हैं।
I am representation of new India,
new India, कि मैं एक नए भारत की एक नई पहचान हूँ। ये
नई पहचान हूँ, प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और इसमें कोई शक नहीं, क्योंकि जब आप टीम कॉम्बिनेशन देखेंगे तब आपको उस टीम कॉम्बिनेशन में भी युवा चेहरे दिखाई देंगे, कुछ अनुभव है तो कुछ ताजगी है।
मैं थोड़ा उनका बयान पढ़ के सुना देता हूँ कि उन्होंने पूरा क्या बोला है। सबसे पहले तो उन्होंने ये बोला कि I would like to say that I have always been myself, कि जो मैं हमेशा हूँ मैं मैदान पर भी वही रहा हूँ, कि जो मैं 2008 में डेब्यू किया था, 2020 में हो गया, तो मैंने अपना जो नेचर है उसको बिल्कुल नहीं बदला है, मैं I have always been myself. तो अब आगे बताते हैं, the way my personality and character is, I am the representation of new India, for me that is how I look at it.
करेक्ट।
तो एक बड़ी बात बोली है कि जो नया भारत है, देखिए इससे पहले की जो इंडियन टीम थी ना, थोड़ी
नया भारत की जब आप बात करते हैं ना तो उसमें मैं, मैं जो cricket team की छवि देखती हूँ वो ये है, एग्रेशन भी है, पैशन भी है, फिटनेस भी है, एंथू भी है, वो सब दिखाई देता है इस नई टीम में।
फिटनेस भी है, बिल्कुल, और वो मोटिवेशन भी आपको नजर आता है ना, वो आपको ग्राउंड पे दिखता है कि जब आप इससे पहले जब आप Australia जाते थे तो आपको कोई बहुत ज़्यादा इतना हाईली रेट नहीं करता था, वो आप यही मान के चलते थे कि आप Australia जा रहे हैं वहाँ से हार के आएंगे। लेकिन 2014-15 की अगर मैं बात करूं, जिस दौरे में Virat Kohli को पहली बार कप्तानी मिली, वहाँ से जो चीज़ें थी ना काफ़ी बदली। वहाँ पे उस दौरे पे पहले Virat Kohli ने 4 शतक बनाए, भले ही वो टेस्ट सीरीज हम हार गए थे, लेकिन वहाँ पर कुछ ऐसे क्लोज मैचेस हुए थे जहाँ पे अगर विराट का साथ कोई दूसरा बल्लेबाज देता तो आप 2014-15 में भी जीतते। उसके बाद फिर आप 2018-19 में आपने दौरा किया, वहाँ पे आपने 2-1 से Australia में टेस्ट सीरीज जीती।
हम्म।
तो एक बहुत बड़ा एडवांटेज, मतलब बहुत बड़ा कह सकते हैं बिग पॉइंट है कि आप Australia में जाकर टेस्ट सीरीज जीत रहे हैं।
दो बातें आपने कही, पहली बात तो Virat Kohli का शतक और दूसरी बात ये कि Australia में जाकर।
बिल्कुल,
तो वैभव, आपने दो पॉइंट्स का जिक्र किया, पहली बात तो ये कि Australia में प्रदर्शन का और दूसरी बात ये कि उनके शतकों का। तो आप सब लोगों की जानकारी में हो सकता है हो और जिनकी जानकारी में नहीं है, वैभव आप तो जानते ही हैं, मैं अपडेट कर दूं कि, अ, रिकी पॉन्टिंग का जो करियर के इकतालीस शतक हैं और इस वक्त Virat Kohli के भी बतौर कप्तान इकतालीस शतक हैं, अगर वो एक शतक और जड़ देते हैं तो वो रिकी पॉन्टिंग के रिकॉर्ड को भी तोड़ देंगे।
आप अपडेट कर, आप अपडेट कर दीजिए बतौर कप्तान। जी बिल्कुल, उनके पास इस पूरे साल काफ़ी मौके मिले थे जिसमें उस रिकॉर्ड को वो पहले ही तोड़ सकते थे।
बहरहाल
बतौर कप्तान आप न्यूजीलैंड में गए, उसके बाद आपने Australia में ओडीआई टी ट्वेंटीज़ भी खेले, लेकिन अब तक इस साल Virat Kohli के बल्ले से हमें एक भी शतक देखने को नहीं मिला।
हो सकता है Australia का इंतजार कर रहे हो, <laughs> टेस्ट मैच का इंतजार कर रहे हो।
Australia में देखिए 6 मैचेस हो चुके हैं। मैं तो हम तो शायद हम बात ये, ये भी टी ट्वेंटी में भी हमारी बात हुई थी कि जो आखिरी मैच था उसमें शायद Virat Kohli शतक जरूर जड़ सकते हैं।
<laughs> बिल्कुल
तो मैं ज़रूर चाहूँगा, इससे पहले अगर मैं बा, बात करूं एडिलेड में वो 2 शतक 2014-15 की अगर हम बात करें, वहाँ पर भी वो शतक दो जड़ चुके हैं एडिलेड में। तो Virat Kohli ज़रूर चाहेंगे इस साल का जो अंत है वो शतक के साथ करें, और उनका जब शतक आता है ना तो इंडियन टीम जो जीत की जो परसेंटेज है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो बिल्कुल।
और जिस रिप्रेजेंटेटिव की आप बात भी कर रहे हैं कि Virat Kohli के बारे में हमेशा कहते हैं कि वो अपने एग्जाम्पल्स के साथ अपनी टीम को लीड करते हैं, वो किसी भी तरह के दबाव में नहीं आते हैं, वो बेफिक्र होकर अपना गेम खेलते हैं और अपनी कैप्टनसी भी बहुत खूबसूरती से दिखाते हैं।
बिल्कुल, और अब तो जब से Virat Kohli Australia जाने लगे ना, मैं आपको बता दूं 2014-15 से लेके अब तक पिछले 6-7 सालों में जब भी Virat Kohli Australia गए हैं तो खेल दो टीमें रही होती हैं, लेकिन जो Australia में भी जो प्रोमोज बनते हैं, जो जो उनके वहाँ के चैनल्स हैं, cricket के चैनल्स हैं, वो भी सारे जो प्रोमोज सिर्फ Virat Kohli सेंट्रिक बनाते हैं।
He is the Australian, non Australian, non Australian
नॉन ऑस्ट्रेलियन, हाँ ये बिल्कुल एक बात शुरू हुई कि जो Virat Kohli हैं वो ऑस्ट्रेलियन है, नॉन ऑस्ट्रेलियन होकर भी, कि मतलब भले ही Australia के रहने वाले नहीं हैं लेकिन उनमें वो सारे गुण हैं जो Australia क्रिकेटर्स में हमें पहले देखने को मिलते थे, अब थोड़े कम हो गए ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर्स, थोड़े से ऑस्ट्रेलियन क्रिकेटर अब काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली हो गए हैं।
फ्रेंडली हो गए। हाँ बिल्कुल, स्लेजिंग नहीं होती है, स्लेजिंग नहीं होती कम से कम।
आईपीएल का कॉन्ट्रैक्ट चाहिए होता है, आईपीएल का कॉन्ट्रैक्ट, और आईपीएल का, क्योंकि आपको आईपीएल का कॉन्ट्रैक्ट भी तो चाहिए ना।
हाँ, ये ज़रूरी है। और बहरहाल हम इंतज़ार करेंगे Virat Kohli के प्रदर्शन की भी, पूरी टीम इंडिया के प्रदर्शन की। जैसे कि वैभव ने कहा कि अब बस 24 घंटे से कुछ ही कम का वक्त रह गया है।
सुबह साढ़े नौ बजे मैच शुरू होना है।
बिल्कुल सुबह साढ़े नौ बजे मैच शुरू हो जाएगा, तो आप भी टकटकी लगा के देखिएगा कि कौन टीम टॉस जीतती है, किस तरीके का खेल हमें Australia के एडिलेड के मैदान में देखने को मिलता है। बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए। और अगर कोई सवाल हो तो दर्शक हमें भेज सकते हैं।
बिल्कुल, दर्शक हमें भेज सकते हैं, दर्शक हमें यूट्यूब पे सवाल भेज सकते हैं, फेसबुक पे सवाल भेज सकते हैं, तो दर्शक लगातार हमसे कनेक्ट हो सकते हैं और अपने जो सवाल है पूछ सकते हैं, जिसका जवाब मीनाक्षी भी देंगी और मैं भी ज़रूर दूंगा।
आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं cricket ki baat को इंडिया टीवी के यूट्यूब पेज पर आप जा सकते हैं।
बिल्कुल।
Thank you so much for joining us.